फ्रेंद्स वल्कम तो मैं चानल अनुकी महपत और आप देख रहे हैं आर्जू लास्ट पार्ट में हमने देखा रहता कि जहाँ पर जो एरा रहती है वो अधिका के साथ अपर रिलीशन में आ चुकी रहती है दोनों का लफ एक्टम कनफेस हो जाता है जिसमें अधिका और एरा अब एक दूसरे के साथ अपने दिल की बाते शेयर करते हैं और चैट करते हैं और इसे साथ थोड़ा सा फ्लेट भी करती है अधिका को उसकी फ्लेटिंग भी अच्छी लगती है लेकिन उसका दिल तो कहीं न कहीं इरा के लिए धड़कता था क्योंकि उसे इरा के साथ अब लगाव हो चुका था तो वो दुनों जब मैसेज में चाट कर रहे थे तो चाट करते करते वो उसे बताती है कि कुनाल एक डॉक्टर है और इस डॉक्टर के पास हम जाएंगे जहां होप खतम होती है वहीं पर हर चीज स्टार्ट होती है अब इसके आगे दोनों की चाइटिंग काफी अच्छे से हो चुगी थी तभी एगा कहती है अच्छा चलो मैं फोन रखती हूँ क्योंकि अब मुझे जाना पड़ेगा शाम का टाइम आ गया है आरफ भी कभी भी आ सकता है तो मुझे खाना वाना भी बनाना है और मैं नीचाते कि मेरी सासो मां की कुछ पाते मुझे सननी परे तभी अत्रिका कहते कि जाओ जाओ अच्छे से जाओ, take care मैं जरा चाती हूँ काम करने के लिए मैं भी जरा चाह रही हूँ मुझे भी थोड़ा सा काम है मैं उसे भी कर लेती हूँ यह बोलकर दोनों वहां से निकल जाते हैं थोड़ी दल के बाद जो हमारी अधरी का रहती है वो का प्पे बैठी तो जैसे को प्रफली नजर isa by जाती है तो वहां पे शनाया बैठी रहती है शनाया एक बॉस्तों पे बैठी रहती है कौई कि दिए टक गड़ा रहे हैं कि कि एक बस आय और वो और जैसे जैसे अधिगा वहां पर मरी तो बुपोली की पूरी बस एक तम से भर जाती है और वह फोद्पनी रगइता ये यह देख थे हैं यहां पर हमारी अने तो अधिका को यह चीज अच्छी नहीं रखते है तभी वह रोक आप वहाँ पर जो बस्टॉप है वहां पर तुम गारी रोकता है तो शनाय बोलती है कि मैं माप यहां क्या कर रहे हूँ चुस्रीब मृइनrit SHK करने की किया कर सकते हैं बला हम तो वह कहते हैं पहरी बात तो हमेरी लिए आज अब में अतना प्ँटर चोड़ा और उपे पट्षा that dr- Pepper me your favor please तो वह बुलती है see hey और वह से अपने कार पर बिठा दी है, और वह版 से लेने के ले साटा ले जाती है आ वह से खाती है, तुमारा होस्रल जाए है मुझे बता देना और driver को सटल काइड्रस बता देती है यह ऑस्रिन हारा जा रहती है तब ही जो एरा रहती है उसका message आता है अधिका को तो अधिका उसका message खोलती है तो उसमें quote दिखा रहता है जो actually में एरा को काफी अच्छा लगा रहता है तो वो quote forward कर देती है जो love से related होता है कि प्यार का मतलब सिफ और सिफ लेना नहीं देना होता है जिसको देखे smile करते है तब ही शुनाया पूछती है what's up man something something क्या आपके life में कोई ऐसा आ चुका है क्या जिसके messages देखे आप काफी जादा खुश रहती हो तब ही अधिका कहती है नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है तुम बताओ सब ठीक तो वो कहती है मैं क्या बताओ सब ठीक आपके साथ ही थी मैं तो वो कहती है कि क्या हुआ तुम ऐसे face के expression क्यों बना रही हो तो वो कहती है भूख लग रही है मुझे मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है शनाया ऐसे बोलती है तभी अतिका कहते हैं ओके ओके ठीक है क्या खाना पसंद करोगी तो कहते हैं हम इंदौर में हैं और इंदौर में चपन बोग ये सब चीजे तो किती फेमस होती है वहाँ पर बहुत साई डिलिशिस सीजे मिलती है तो कुछ भी खिला देना तो वह कहते हैं अच्छा अच्छा पक्का पक्का तो ऐसे कहके वह लोग जब डायरिक्शन में चल रहे रहते हैं तभी महाँ पर चपन भोग पढ़ता है और जो ड्राइवर रहता है वो बलता है मैं आप लोग यहीं बैठिये मैं लेकर आ जाता हूँ तो क्योंकि अधिका को वीलचेयर में थी और उसे मतब उसके लिए वीलचेयर निकालो फिर अंदर लेकर जाओ तो काफी टाइम था और उसके ड्राइवर को हर चीज पता थी कि काप कौन सी चीज मैं खाती है तभी माँ पर शनाय कहते हैं अधि रुको ना आप भाया रुको मैं क्या कहा रही थी माँ कि मेरा मन कर रहा था कि मैं भी उनके साथ जाके अपनी मन पसंद चीजे ले लू इफ यू डोंट माइंड क्योंकि मैं थोड़ा सा यूनीक खाना खाती हूँ तो तभी अधिका कहते है कि हाँ हाँ तीक है जाओ फिर ऐसे वह दोनों चले जाते हैं वह ड्राइवर भिया के साथ बहुत मस्ती करते हो जाती है अर्थिका वहाँ देखती है तो वह मस्ती मुझाग में देखती है और थोड़ी देर के बाद वो एक्तम से इधर करती है तब उसे एक call आता है और वो call को pick up करती है वो call actually में कुनाल का रहता है कुनाल उन्हें साइड डिटिल्स बता रहा रहता है कि आप कल दो बज़े आ सकते हैं appointment के लिए और दो बज़े आईए वहाँ पर मेरे साथ यहाँ मिलिएगा यहाँ पर कुछ जीज़े हैं तो जिसमें अधरिका जो रहती है कुनाल के साथ काफी अच्छे से बात कर रही रहती है और कहती है कि ठीक है मैं आ जाओंगी I don't have any issue regarding of that तो मैं आ जाओंगी और ऐसे कहा कि वो फोन रख देती है तोड़ी देर में करीब 10-15 मिट के गाप के बाद दोनो के दोनो आते है तो वहाँ से जो अधरिका रहती है वो जो रोल आइसक्रिम होती है जो तवा आइसक्रिम बोलते है वो ही खाती तो वो ही खाती है और यहाँ पर sandwiches और साथ एक pizza वो लेकर हमारी शनाया आती है तो शनाया जैसे ही आती है तभी वो बोलती है माम आप खाना चाओगे तो तभी अतिका कहती है तो क्या तुम अखेले तसा रखा जाओगी तो शनाया कहती है माम किसी के खाने पर ऐसा टोका नहीं करते है मुझे भूख लगे कि तो मैं खाऊंगी ना प्रॉब्लम है क्या तो तभी वस्ते बोलती है अचाचा कुछ प्रॉब्लम नहीं खाओ तो ठीक है मैं वन बाइट ले लेती हूँ तो वो ऐसे लेके वन बाइट खाते है तो लोग काफी मस्ती करते अधरिका देख रही रहती कि शनाया बिलकुल एक चोड़ी सी बच्ची है और उसे कहीं न कहीं अधरिका को शनाया पसंद रहती है क्योंकि वो बच्चे का रूप रहता है अच्छा लगता है और अधरिका तो हमेशा से थोड़े अलगी जोन में रहती है क्योंकि शनाया जो रहती है वो अपने अलगी जोन में रहती है उसके तो अभी इंटर्नशिप्स वगेरा ये सब चल रही रहती है तो वो अपनी लाइफ को एक अलगी चीज में इंजॉय कर रहती है थोड़ी देर की बात रहती है कि उसका होस्ट रा जाता है और वो माम को थैंक यू बोलके निकल जाती है यहाँ पर जो एरा रहती है वो भी अपने काम में बहुत सादा बिजी हो जाती है आरफ के लिए खाना वाना बनाना स्टार्ट कर देती है और as usual खाना बनाते टाइम उसकी जो सास रहती है वो थोड़ा ना थोड़ा तो उसको टॉंट मारती है कि तुम कहां है तुमारा ध्यान तुम खाना ढंग से नहीं बनाती हो और वो भी as usually देखके हर चीज़ को avoid करते हुए खाना बनाने लगती है थोड़ी देर के बाद वक्त इसी तरीके से बीच जाता है और 9-10 बच जाते है 9-10 बचे आरफ आता है आरफ जैसे ही आता है तो वो बोलता है मुझे काफी जादा भूग लग रहे है wean very very hungry और ऐसे कहे के वह बैठ जाता ऑ तो तभी एरा खाना वाना परस्ती है और वो खाना खा लेता है थोड़ी देर के बाद चब पुड़ा खाना खाने के बाद आरफ अपने रूम पर जाता है तो एरा भग पर और आरड़ी भेठी रहती है जसमें वो करएं न करें क्यूट क्यूट सी फ्लाटिइदि तरीके से बात करते थे जहांँ पर यहां पर जो इरा रहती है वो चैटिंग करते हुए आधरory का से बोलती है की कैसे हो तुम खाना भाना खाया की नहीं जिसमें अर्थिका भी बहुत फ्लेटी वे में बोलती है कि कहां खिलाया मैं तो कब से एक छोटे से बच्चे की तरह बैटी हूँ कोई मुझे फीडी नहीं करता है तो तभी एरा बोलती है हाँ और ऐसे तुम भी फीडिंग में क्या चाहिए तो वो कहती है कि मुझे मिल्क जादा पसंद है तो एरा कहती है हाँ मैं बोटल का मिल्क ला दूंगी तभी अर्थिका कहती है मुझे मैनुफेक्टर कंपनी से डारक मिले तो जादा अच्छा लगता है तभी एरा बोलती है कहता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है पल्स हिसे ऐर्फ दो किसे चेट कर रही हमने इस जोन में जा कर अपना मूर भराब नहीं करना है so I don't want to be talk about that तुम बोलो कज और बात है तो कहता है कि तुम किस से चाट कर रही होतना तो वो कहते है कि क्यों हमाई बीच में एक डिसाइड हुआ था कि मैं अपने एक परसनल जोन में रहूँगे तुम एक अपने परसनल तो नहीं बना या तब ही Erra स्माइल करता है तो मेरी बात सुनना ही नहीं चाहती हो बट मैंनी चाहता कि तुम किसी और लड़िये गी तरफ देखो और तुम्हारा किसी के साथ से और चेले I don't like that तभी हो समाइल करते है तुम्हारे लाइक करने से क्या होता है तो भी आरफ को गुस्सा आता है, वो एक्तम से फोन ले देता है, तो वो देखता है, तो उसमें अध्रिका के मैसेज आ रहते हैं, और मैसेज रहते हैं कि शाम को एक अपॉर्मेंट के वा कुनाल से मेरी बात हुई थी, दो बज़े का अपॉर्मेंट बोला है, डॉक्टर तो वही उसने एरा को फारवड करते हैं, अब जब एरा एक्तम से फोन आरफ लेता है, तो उसो कहीं न कहीं हार्ट पीट बहुत तीजी से बढ़ने लगती है, उसे तड़ लगता है, क्यों उसकोट कि अगर आरफ को पता चला, अजिका हो मेरे चैट पे लिए, तो क्या वो बोलता है, सॉरी, तब ही एरा उसकी तरफ दे क्यों बोलती है, सॉरी क्यों, तो कहता है, तुम अपने डॉक्टर से बात कर रही हो, और वो भी कुछ काम से रिलेटेड हो, मैंने तुम पे शक किया, I'm सॉरी, और वैसे यह अजिका तुमारी दोस्त भी है, तो वो कहती ह है कि, आरफ, मैं कल ऑफिस जा रही हूँ, मुझे जाना है, क्योंकि मुझे ऑफिस में कुछ फॉर्मालिटी है, मैंने जॉइन करना है, तो वो कहता है कि हाँ, मुझे पता है, मैंने गरवालों कुछ बता दिया है, तुम जा सकती हो, ठीक है, I'm sorry, तो तब ही, ईरा आरफ की तरह बोलती है, बोलती है, धीरे से, I'm sorry, आरफ, टू, because मैंने भी तुमें कहीं ना कहीं चीट किया है, धीरे से बोलती है, तब ही, आरफ कहता है, तुम ने कुछ कहा, तो वो कहता है कि कुछ नहीं, और थोड़ी दे के बाहर, तो तब ही, जो एरा हैती है, वो चाट के मैसे देखती है, तो अजिकाली कहीं, कहां चली गई हो, everything is okay, oh, maybe you are busy, okay, bye, good night, कल मिलते हैं, तो तब ही उसमें दिखती है, wait, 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 मैं यहीं पर हूँ, कहीं नहीं गई हूँ, actually, वो आरफ ने मोबाई ले लिया था, और thank God, तुम ने ही सारे चाट ऐसे बेच दिये, जिसकी इसे उसने हमाई flirting के चाट बगेरा नहीं देखे, तो तब ही महाँ पर अधिका बहुत प्यासे बोलती है, बेबी, अगर कुछ ऐसा reason होता है, तो तुम चाट क्लीन करती रहा करो, चाट क्लीन कर लिया करो, तो कहती है, but इतने cute cute messages होते, मेरी इच्छा नहीं होती, चाट क्ल करने की इरा कहती है, तब ही अधिका कहती है, sometime protection is very important, तो तुम्हें protection के साथ चलना चाहिए, delete कर दिया करो, तो वो कहती है, कि कुछ और option है, तो वो कहती है, chat lock भी कर के आता है, वो भी तुम कर सकती हो, तो कहती है, यह option काम का है, यह कर लोंगे, तो इरा, जैसी, मता अधिक जब यह बात सुनती है, इरा की, तो वो समाइडी इसको भीज देती है, और कहती है, कि चलो good night, इसी तरीके से वो दोनों रात को बात करते है, और सो जाते है, morning का time रहता है, as usual, same schedule रहता है, इस पार इरा जो रहती है, अपने घर के सारे जलेल दी काम करके, वो जाती है, अपने आफिस में जाती है, पर जब वो ऑफिस में जाती है, तो उसकी जो PA रहती है, जो इसकी असिस्टेंट रहती है, वो इस पर नहीं रहती है, असिस्टेंट चुटी पर रहती है, और वो नहीं रहती है, तो तभी वहाँ पर शनाया आती है, डोड ओपन करके, और कहती माम कि मां इतनी अच्छी हूना कि सब के सब मुझे ही काम पर लगा देते हैं और आपके साथ काम करने के लिए बहुत होता है तो तभी वो कहते है कि तुम्हारी ग्लासिस वगरा फिसे चूट जाएगी अधिका कहते है तभी इरा तभी शनाय पास आकर भूलती है कि माम क्लासिस जूट जाएगी तो प्राइवेट ट्यूशन क्लासिस भी तो मिलेगी ना आपसे क्यों प्रॉमिस में माम तो तभी अधिका कहते हैं हाँ बट वो कब पूरा करूंगी मुझे भी नहीं पता ताइम इमाज नहीं हो पाता है तो शनाय कहते है कुछ फ्लेवर्स के लिए मैं वीट कर सकते हो माम चलिए अभी हम काम स्टार्ट करें बना बहुत देरी हो जाएगी और काफी आपके पेशन्स जो है काफी जादा पेशन्स वेट कर रहे हैं आपका तो वह कहते है ठीक है स्टार्ट करो अधिक और ऐसे यह लोग स्टार्ट हो जाते हैं देखते हैं सब काम पूरे तरीके से चल रहा रहता है थोड़ी देर के बाद जो शनाया रहती है वो एकदम से पानी की पॉटल माम के सामने आगे करती है और कहती है पी लीजे माम आपको बहुत साधा प्यास लग रही है पर कंटिनियूस आप पेशन्स देखने के चकर में खुद का भी ख्याल नहीं रख रही हो प्लीज पी लो आप पैज़फील करोगी तो तब ही वहाँ से जो अधिका होती है वो एकदम शनाया की तरफ देखके समायल करती है और बोल कंटिनियूस ओपेडी में बिजी हो जाते हैं यहां पर जो एरा रहती है वो भी अपने काम क्लीट करती है जो भी उसकी कमपनी सके फॉर्म अलिटीज रहते हैं वह सारे के निभाती है जैसी वह जल्दी से फ्री होती है वाहाँ से करीब 10 दस मिनिट का ओकिंग डिस्टेंस रहता है वो दस मिनट के वाकिंग डिस्टंस वो कवर करती है और वही न्यू लाइफ हॉस्पिटल में आके खड़ी हो जाती है वो अंदर जाके देखती है तो जैसी वो कैबिन उपन करती है और अब एरा की एक आदत हो गई थी कि वो अध्रिका पर अपना हग समझने लगती तो जैसे उसा नौक करके आना था वो नौक करके नहीं आती है तब ही वो देखती है कि शनाया और अध्रिका मिलके एक बच्चे का ट्रीटमेंट कर रहे रहते हैं तो जहां पर जो शनाया रहती है उसने बच्चे को पकड़ा रहता है और बहुत प्यास अपने गूदी में और अध्रिका की नजर इस की तरफ शाती है तभी अध्रिका करते है एक कौद रहते है इर्प यसा नんと अएख शनाया कहा हुँ विट्यप्रीट कर रहे थे बहुतं कुछ नहीं यह संहां अच्या क्या हूँ तो कै्या था क्योंत थी 아ंध्रिका क्या हॉता मैं च्रिय ने सप्राइज है क्याती है I join a join office तो तभी अट्रिका कहती है that's great means अब life की कुछ new journey start होने वाली है मतब जो boring life ती अब वो change होगी तो कहती है कि हाँ लेकिन उसे भी सादर इंट्रेस्टिंग पता है क्या है इरा पूझ बोलती है तभी अट्रिका कहती है क्या है अचा इरा एक मिनट हा मैं शनाय अज़र और वहां से वो report लेकर आना बच्चे की तो शनाय जो होती है वो report लेकर आती है और वो report देती है तभी अट्रिका और शनाय उस बच्चे का treatment कर रहे रहते हैं तो इस duration में जो शनाय और अट्रिका तुनों के हाथ बहुत बार एक दूसरे से touch होते हैं और वो दे लेकिन दोनों यह चीज़ों को माइंड नहीं करते पर इरा वहां पर यह बहुत सादा नोटिस कर रही रहती है कहते है ना प्यार में चैलिसी भी नाम की चीज होती है तुनों को रही रह चाहि क्या चाहित रोओ अ righteous फिक किलिस को कुछ गव्योश नहीं है तब है क्या थिए तो कर फांट हो गया तो क्या हुआज पर क्लूसों करनी के आद़त हैए तुम थोड़ाइbled तो चैनल से बच्चे के पकड़ा था मुझे उससे जलाए सी होती है तब यह किसमायल करते गोलती है इंटर्न है शनाया मेरी और इंटर्न से तुम कितना चलोगी बापा चलने वाली बात ये नहीं है कि वो इंटरन है अगर वो समझती है तुमारी और मेरी इंपोर्टन्स तब ही देखो वो खुछ चली गई तो समझने के कोशिश करो शी इस अंडरस्टाइड नहीं और मैंने ना उसके साथ थोरह सा रूटली बेहेव किया था तो पर वो बहुत अंडरस्टाइंडिंग है और समझता है तो कहती है कि तुम्हें बस उसी के भात करनी है ना तो हाँ हाँ जाओ जाओ करो करो मैं जाती हूँ तुम्ही उसी के पूरी रामकाता कर लो मेरी यहां के आने की तो तुम्हें प्रेसंच ही नहीं तभी अतिकाव से खीचती है और बोलते कम आउन बेवी इतना गुस्सा अच्छी बात नहीं है सियत के लिए अभी अभी से ता गुस्सा करोगी तो कैसे चलेगा यू बेहेव लाइका टिपिकल वाइफी तभी इरा स्माइल करने लग जाती है और इरा को अपनी हो कीचती है उसकी काल पर छोटा सा किस करती है तभी वो कहती है छोटे से बच्चा समझ के रखाए क्या बच्चों की तरह ट्रीट्मेंट करोगी मिस अजरिका तो तभी इरा क्याते हैं ओहुँआ इसकी काल पर इसकी करीब लेकर रहती है अथिका पहले अपना हैटी दोदर करने लगती है दीखने के लिए तभी इरा उसका एकतम से हट को स्ट्रेट करती है और अपने लिप उसके उपर लिप कर रख देती है तो उनों काफी पैशनेट तरीके से किस कर रहे रहते है थोड़ी देख के बाद अथिका तंसी इरा को बोलती है काम डाउँ चलो गूड निउस क्या ये बताओ तो वो बोलती है कि मेरा ओफिस यहीं पर 10 मिनिट्स के वाकेबर डिस्टंस पे समकराइब चाहिए वो तसल में कर दो तुम से कभी मिलनु सकती हम तो वो कहते तपर दो बजे हमारी जोड़ी हमारी कालकुल यह ज़ना है तो वो कहते है कि कुछ कहना तो तभी इरा बोलती है कि चलो न तुम और ऐसे बिदम से पर डुकॉल को लेकर जारी रहती है तो वो कहते है कि कहा ले जारी हो तो मुझे तो कहते हैं हम केंटीन चल रहे हैं तो कहते है कि तुम्हें पता है मैं केंटीन का खाना नहीं खाती है मैं घर जाओंगी तो कहते हैं तुम्हें केंटीन में पहट के खाना है तो केंटीन में वहां से वो एक पान की बॉटल्स लेती है और कुछ स्नैक्स लेती है जो इरा को खाने रहते हैं और अत्रिका के लिए वो घर से खाना बना के लाई रहती है और इतना डिलिश्यस आलू के पराठे बना के लाई रहती है और अचार रखी रहती है और वो अपने हातों से अत्रिका को खिला रह तो और यह हो गोँता है तो जिसकी फैर्ट कहते है तो यह बूखकर इनसान इधर देख कहां काने काने चारीए इधर देते के नशार आटे तभी वह देखके भूलती है याह आउ अशी फैर्ट बलती है जिसका है पाधे लिटाए मैं यह भी हालू के पराथे बुक्स में पढ़के आई है पागर हो गई है क्या तू गलट ट्राक पे है तू प्यार करना छोड़ वो दोनों रिलेशन्स में तो कहते हैं नहीं हो सकता अच्छली कहीं न कहीं शनाय को भी पता रहता है पट वो एक्सेप्ट करना नहीं चाहती इसलिए अपने दिल को समझाती रहती है कि ऐसा होई नहीं सकता थोड़ी देख के बाद वो दोनों इतने अच्छे से कहते हैं इरा उसे बहुत अच्छे से आदू के पराट अपने हाथ उसे कहलाती है पूरा उसका मतलब वाइपस आउट करती है उसका माउथ और उसे टर्न करती है और बोलती है अब चले और ऐसे करके वो चलने के लिए तयार हो जाते है तभी शनाया देख रही रहती है तभी हीरा जो रहती है वो शनाया की तरफ देखके वो इशार हो में कहते है शे इस माइन तब ही शनाय स्माइल करके बोलती है शे इस सो केड़िश ऐसे करते हुए बोलती है और फिर वहाँ पर वो भी अपना कैंटीन में कुछ भी खाने के लिए तगया हो जाती थोड़ी देरी के बाद ये लोग गार में बैठते हैं और कार में बैठने के बाद अत्रिका उसे बहुत प्यासे बोलती है थैंक यू फॉर जस्ट लफली लंच मझे कभी पता नहीं था कि कोई मुझे इतने अपने हाथों से कहलाएगा तब ही एरा कहते है अब आदत दाल लो तो तो कहते ही क्या तुम मुझे रोच कहलाओगी देखो मेरी आदत अगर दल गई ना बाद में जाके तुम्हें नुक्सान हो जाएगा क्योंकि फिर मैं सित करूंगी अधिका कहते है एरा कहते है तुम्हाई सारी सित पूरी करने के लिए तो आई हूँ जो सित पूरी करोगे वो करूंगी तब यह अधिका उसके पास बहुत नौटी वे में बोलती सारी सित और ऐसे कहके बुझ अपना इशारा है वो उसके मतलब नेक की तरफ करती है फिर थोड़ा सा नेक की तरफ उसके क्लिवेज की तरफ दिखाती है और अधिका उसे थोड़ा सा नौटी वे में बोलती तब हीरा बोलती है ड्राइवर भहिया भी है तुम थोड़ा सा कम नौटी नहीं हो सकती हो तो कहते है शुरुवात किस ने करी तो कहते है अरे मैंने कुछ शुरुवात नहीं करी है और इस तरह के से तभी वो ड्राइवर भी या भोलते है मैं घर की तरफ लूँ तभी वो कहते है घर की तरफ नहीं डॉक्टर की तरफ लेना है और हमें अब डॉक्टर की दरफ जाना है तो friends अब देखने आगे क्या होता है story मैंने कहा था कि मैं time के duration के साब से उपर नीचे fluctuation हो सकता है तो please manage करें मुझे जरूरी काम है तब तब लिए bye bye take care if you like my story like share and subscribe